Friends how are you पता है, इस गर्मी में लॉकडाउन के चलते मैं सबसे ज़्यादा मिस क्या कर रहा हूँ? ice cream क्या आपको भी ice cream पसंद है? तो चलिए जानते हैं ice cream के बारे में। सबसे पहली ice cream पर्सिया में 2500 साल पहले बनाई गई थी। वो लोग ग्रेप जूस को बर्फ़ पे डालकर चिल करके गर्मियों में खाते थे। इसमें बाद में रो, मीठा रोज वाटर, फ्रूट्स और बाकी के टॉपिंग्स भी यूज़ होने लगे। वहाँ से ice cream ग्रीक और रोमन राजाओं तक पहुँची। तब ice cream काफ़ी एक्सपेंसिव था और उसे सिर्फ़ राजा महाराजा ही खाते थे। सुना है रोमन सम्राट नीरो को ice cream बहुत पसंद थी। उनके लिए एक सैनिकों की चेन पहाड़ से महल तक कॉन्स्टेंटली बर्फ़ लाती थी। इसके बाद चाइना में 200 एडी पर चावल और बर्फ़ से बने ice cream का इस्तेमाल होने लगा। और चावल से बने इस डेजर्ट को वहाँ बहुत पसंद करते थे। 800 टू 900 एडी में अरब लोगों ने मिल्क बेस्ड ice cream बनाना शुरू किया। वहाँ से ice cream लेट थर्टीन सेंचुरी में इटली से पूरे यूरोप में फ़ेमस हो गई। सेवनटीन सेंचुरी में ice cream अमेरिका में बनना शुरू हुआ। एटीन सेंचुरी में ice cream का कमर्शियल प्रोडक्शन शुरू हुआ। उसके बाद कई इनोवेटर्स और कुक्स ने ice cream को वर्ल्ड फ़ेमस और टेस्टी बनाया। 1926 में इलेक्ट्रिक फ्रीजर का इन्वेंशन हुआ और वहाँ से ice cream बड़ी क्वांटिटीज में बनने लगी। वर्ल्ड वॉर टू के बाद ice cream इंडस्ट्री काफ़ी बढ़ गई और ice cream अनगिनत स्वादों में बनने लगी। और ये राजाओं का डेजर्ट आम आदमी तक पहुँचा। ट्वेंटी सेंचुरी में सॉफ्ट ice cream बनने लगी। क्या आप जानते हैं 12 गैलन दूध से सिर्फ़ एक गैलन ice cream बनती है? शुरू में ice cream नेचुरल आइस और नमक को पॉट फ्रीजर में डालकर बनाते थे। उसके बाद ice cream मेकर्स आए। आजकल लिक्विड नाइट्रोजन या ड्राई आइस से चुटकियों में ice cream बनती है। अब रहा सवाल, क्या ice cream सेहत के लिए अच्छी है? पुराने जमाने में हिपोक्रेटस ने ice cream को सेहत के लिए अच्छा बताया था।
मॉडर्न साइंस ने भी ice cream को विटामिन्स, कैल्शियम और मिनरल्स का सोर्स बताया है। ice cream से हमें मिलती है इंस्टेंट एनर्जी और हमें हमारा मूड भी अच्छा रहता है। तो सोच क्या रहे हो, आप भी अपनी मनपसंद ice cream खाओ और खुश रहो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए।